आज हमारे साथ हैं इमरान प्रतापगढ़ी। इतनी बड़ी लोकप्रियता के बाद भी सिर्फ एक पहचान नहीं है, सिर्फ शायर कहना इसलिए भी अलग मायने देगा क्योंकि जब सड़कों पर मुसलमानों और दलितों का खून बहाया जाता है तो उनकी आवाज़ उठाते हैं, जब जेएनयू से एक छात्र गायब हो जाता है तो उस माँ का दर्द गाते हैं, और जब दादरी में घेर कर भीड़ अखलाक की हत्या कर देती है तो उसकी बेटी का दर्द गाते हैं। उन चीज़ों को जो राजनीतिक रूप दिया जाता है कि क्या राजनीतिक सरोकार हैं, शायरी से सियासत तक या शायरी और सियासत के बीच इमरान प्रतापगढ़ी खुद को कहाँ पाते हैं, उसी से जोड़ता हुआ एक आरोप भरा सवाल भी आता है। पहला ही सवाल इस तरह का आएगा कि मंचों से इतने तल्ख सियासी बोल क्यों बोलते हैं इमरान प्रतापगढ़ी?
एक्चुअली दस साल पहले जो मंच थे कवि सम्मेलन और मुशायरों के, मेरा ख्याल है वो पर्दे में बात करते थे, इशारों में बात करते थे, क्योंकि तब सियासत भी पर्दे में रह के बात करती थी। तब टीवी चैनलों पे बैठे हुए राष्ट्रीय पार्टियों के प्रवक्ता भी सलीके से और तमीज़ से बात किया करते थे। पर्दे हट गए। पिछले तीन चार साल में इस देश में सियासत ने अपने शर्म वाले सारे पर्दे गिरा दिए। तो मजबूर होकर के जो मंचीय लोग हैं उनकी भी आ, कहीं ना कहीं जिम्मेदारियां बन गई कि उन्हें भी खुल के बात करनी पड़ रही। आवाम भी सुनना चाहती है। आवाम जब टीवी चैनलों पे बहस सुनती है तो वो मंचों पर भी चाहती है कि शायर खुल के बात करे। तो एक शायर खुल के बात कर रहा है, मुझे नहीं लगता कि इसमें कहीं कोई किसी को एतराज़ होना चाहिए।
हाँ, इसमें ऐतराज़ की बात नहीं, लेकिन एक अगर वो आपका दर्शक, आपका श्रोता जो पहले से एक मोहब्बत के गीत सुनने वाला था, अगर मोहब्बत के गीत सुनने वाला कहे कि क्या ये मजबूरी है या नीतिगत फैसला है, मजबूरी है या नीतिगत फैसला है, समय ऐसा आ गया है कि आपको तलखी भरे बोल बोलने पड़ रहे हैं या फिर कोई नीतिगत फैसला है?
एक्चुअली अगर मेरे घर से 40 किलोमीटर दूर रात के अंधेरे में भीड़ के ज़रिए पीट पीट करके मार दी गई एक लाश पड़ी हो, तो मैं अपनी महबूबा के लिए गीत कैसे लिख सकता हूँ? ये ज़माना ऐसा है कि सोशल मीडिया ने दुनिया को बहुत छोटा कर दिया है। आप आपके घर से 1000 किलोमीटर क्या घट रहा है दूर, आपको अगले 10 मिनट में पता चल जाता है। तो कहीं कुछ भी हो रहा है पूरे देश में, आप उससे आगाह हैं, आप उससे रूबरू हैं, और अगर आप संवेदनशील हैं, आपके अंदर एक अच्छा धड़कता हुआ दिल है, तो आप उन घटनाओं पे कहीं ना कहीं गमज़दा होते हैं। तो उन लम्हों में मैं नहीं समझता कि मैं मोहब्बत के शेर कह सकता हूँ। मैं उस माँ के साथ खुद को खड़ा पाता हूँ जिसका बेटा गायब, मैं उस पहलू खां की पचासी साल की बूढ़ी माँ के साथ खुद को खड़ा पाता हूँ जिसके बेटे को पत्थरों से कूच के मार दिया गया। मैं नहीं खड़ा पाता अपनी महबूबा के साथ खुद को, तो मेरी मजबूरी हो जाती है, मेरा दिल मुझे मजबूर करता है कि मैं इस तरह के शेर कहूँ। मैं फिर मुद्दों पे नज़में कहता हूँ, और मुझे लगता है कि शायरी मोहब्बत से ज़्यादा सरोकारों की चीज़ है। शायरी सरोकारों पे बात करे तो वो ज़्यादा प्रभावशाली भी होती है।
शायद ये सर, सरोकारों पर आए तो प्रभावशाली इसलिए भी होगा कि देश दुनिया में जो घट रहा है, जो रोज़ की ज़िंदगी में आदमी सह रहा है, उससे जुड़ा हुआ अगर आएगा तो। 2016 में उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा अवार्ड माने जाने वाला यश भारती आपको मिलता है, लेकिन उसके कुछ महीने पहले 2015 में एक ऐसी शर्मनाक घटना घटती है उत्तर प्रदेश के ही दादरी में कि अखलाक को बीफ रखने के आरोप में घेर कर मार दी जाती है, क्योंकि पुरस्कार देने वाले आ, सरकारी संस्थाएं हैं और सरकार देते हैं, सरकार की भी एक जिम्मेदारी बनती है। एक दूसरा राजनीतिक दल है जो सीधा जिम्मेदार रहता ही है, लेकिन जो सरकार है उसकी भी जिम्मेदारी बनती है। सवाल ये है कि 2016 में जब पुरस्कार मिला आपको तो कहीं सत्ता से सवाल करने में नरमी तो नहीं आ गई, क्योंकि सत्ता को जिम्मेदार ठहराना होगा। तो जब अखलाक के लिए जो नज़में गाई जाती थी, जो दर्द गाया जाता था, कहीं ऐसा नहीं कि अखिलेश सरकार के लिए वो नरमी आ गई?
अब बिल्कुल आप उसके बाद मेरी नज़में देख सकते हैं और मुझे नहीं लगता कि कोई नरमी आई। और नरमी ना आने की एक बहुत बड़ी वजह मैं बताऊं कि जब मुझे अवार्ड मिला, सबसे कम उम्र में मिला, और जिस दिन अवार्ड दिया जा रहा था तो अवार्ड फंक्शन के बाद मध्याह्न भोजन था, मुझे अखिलेश जी ने बुलाया, प्रमुख सचिव बैठे थे, डीजीपी बैठे थे, तमाम अधिकारी बैठे थे, तमाम बड़े मंत्री उनके साथ बैठे हुए थे, और उन्होंने सबसे मेरा परिचय कराते हुए कहा था कि ये सबसे कम उम्र के यश भारती अवार्डी हैं और बड़े बगावती तेवर में बात करते हैं। और उन्होंने मुझसे कहा कि इमरान, यश भारती को अपने कंधे पे बोझ मत समझना, जैसे थे वैसे रहना। मुझे अच्छा लगा कि एक मुख्यमंत्री इस लहजे में आपको ताकीद करते हुए कहता है कि नहीं आप ऐसा करो। तो आ, उसके बाद उनकी हुकूमत नहीं रही। अगर उनकी हुकूमत होती तो मैं सवाल करता। मैंने अखिलेश जी का नाम लेकर के उनके लिए नज़में कही, उनके ख़िलाफ़ नज़में कही हैं। मेरे प्रतापगढ़ में जब सैंतालीस घर जले तो मैं वाहिद व्यक्ति हूँ जो डेलीगेशन लेके गया, और डेलीगेशन ले जाने के बाद मैंने बाकायदा उनके नाम से नज़में कही। मुजफ्फरनगर हुआ, मैंने नज़में कही। ज़ियाउल हक का मर्डर हुआ, मैंने नज़में कही। एक शायर अपनी जिम्मेदारी मुसलसल निभा रहा है, सरकार ने अपनी जिम्मेदारी निभाई कि एक बिल्कुल नौजवान शायर को यश भारती दिया। आ, उसके बाद उनकी हुकूमत चूँकि चुनाव आ गए तो नहीं रही, रही रहती और कोई घटना घटती तो मैं उसी तरह सवाल करता जिस तरह आज की हुकूमत से कर रहा हूँ।
आ, सवाल करते हैं, लेकिन क्योंकि शायर हैं तो सब मतलब एक उम्मीद होती है कि कैसे मंचों पे, कि कैसी शायरियों के जरिए या किन लाइनों के जरिए आप सत्ता को जिम्मेदार ठहराते हैं, उनसे सवाल करते हैं। अगर कुछ ऐसा सुनाना चाहें या यहीं से उस तरह की पंक्तियों के जरिए सवाल करना चाहें तो।
नहीं, मैं तो हर मुद्दे पर सवाल कर रहा हूँ, जो भी देश में घट रहा है, वो दिल्ली हो या लखनऊ हो, मैं आ, मेरे पास जितने भी प्लेटफॉर्म है, मेरे पास मुशायरों का मंच एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जहाँ एक बड़ी भीड़ मुझे सुनने आती है, मैं उससे सवाल कर रहा हूँ उस मंच पे खड़ा होकर। मैं ट्विटर के, अब आप मेरे ट्विटर उठा के देख सकते हैं, सारी जो भी ट्वीट्स हैं, आप मेरा फेसबुक पेज चेक कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि देश में जो कुछ घट रहा है मैं लगातार जितना अपडेट रह पाता हूँ, हर मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहा हूँ जितना दे सकता हूँ। एक शायर जितना कर सकता है मुझे लगता है मैं उससे आगे बढ़ करके कर रहा हूँ। मैं सिर्फ माइक पर ही नहीं खड़ा हूँ, मैं ज़मीन पर भी हूँ। मुझे ज़रूरत पड़ती है तो मैं आ, काली पट्टी जैसा अभियान भी चलाता हूँ ईद के दिन। मुझे लगता है कि नहीं आपको और ज़मीन पे उतरना है तो मैं जंतर मंतर पे अपना खून तक दान करता हूँ मॉब लिंचिंग के ख़िलाफ़। उससे भी आगे बढ़ करके मैं तमाम जो पीड़ित परिवार हैं उनके घरों तक जा रहा हूँ, उनको गले से लगा रहा हूँ, जो मुझसे बन पड़ रहा है मैं उनकी मदद भी कर रहा हूँ। तो एक शायर से इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि आप कोई और तवक्को कर सकते हैं। एक शायर अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है और मेरा दिल संतुष्ट है इस बात से।
पहलू खान के भी घर गए थे और वहाँ भी बहुत गमगीन माहौल तो रहेगा ही, लेकिन सवाल एक दूसरा ये है, अगर एरिया का आप दौरा करते हैं तो किस तरह से वहाँ पर आ, क्या वो अर्थव्यवस्था पर हमला है? कई रिपोर्ट्स आई कि आ, मुसलमानों को इसलिए तोड़ा जा रहा है क्योंकि वो गाय के व्यापार से जुड़े हुए हैं। वहाँ पर बहुत ज़्यादा मुसलमानों ने गाय को पाल रखा है दूध के लिए, इस व्यापार के लिए, तो क्या आर्थिक रूप से कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है?
सीधे सीधे आर्थिक रूप से तो कमज़ोर किया ही जा रहा है, आ, एक डर पैदा किया जा रहा है कि एक भीड़ इकट्ठा होगी और आपको मार देगी। पिछले दिनों तक तो सिर्फ गाय के नाम पे था, फिर बच्चा चोरी की एक अफवाह पैदा की गई, और अब तो गाहे बेगाहे आपको ऐसी ऐसे वीडियोस मिल जा रहे हैं कि गाड़ी किसी से टच हो गई तो रॉड से पीट पीट करके मार दे रहे हैं। मतलब देश भीड़ तंत्र बन चुका है। ये आंच जब तक देश के नेताओं तक नहीं पहुंचेगी, मुझे लगता है कि तब तक ये रुकने वाला नहीं है। आ, इस पूरी जो एक साजिश है, इसके पीछे की मंशा सिर्फ और सिर्फ डराना है, आर्थिक रूप से कमज़ोर करना है। गाय तो एक बहाना है, पूरी दुनिया में गाय की जितनी नस्लें हैं वो दूध देती हैं, भारत में जो एक नस्ल है गाय की वो ओट देती है, तो ओट दूहने का काम चल रहा है, बस इतनी सी बात है।
जब 2015 में एक बड़ी घटना, वही सबसे बड़ी घटना तब नोटेबल थी 2015 में अखलाक की जो घटना घटी, और तब से लेकर अभी जो अकबर की हत्या हुई अलवर में पीट पीट कर मार दिया गया, क्या इन तीन चार सालों में बेहद आम हो गई है भीड़ हत्या?
एक्चुअली देखिए, दोनों को आपको थोड़ा सा अलग ढंग से समझना पड़ेगा। अखलाक का मर्डर हुआ, आ, सरकार की विफलता है, मैं मानता हूँ, लोकल पुलिस की विफलता है कि मंदिर से लाउड स्पीकर पे ऐलान हो और उसके बाद भीड़ इकट्ठा होकर के मार दे। लेकिन उसके बाद सरकार का रवैया ठीक रहा, मैं समझता हूँ। उन्होंने पीड़ित परिवारों को बुलाया, पीड़ित परिवारों से मुलाकात करी और जितना बन पड़ सकता था परिवार की सहायता करी, इलाज करवाया। अब दो फर्क समझिए, एक अखलाक का मर्डर है जहां सरकार पूरी तरह पीड़ित के साथ खड़ी नजर आती है, दूसरा एक मर्डर हुआ पहलू खान के बेटे का, पहलू खान का। मैं उनके घर गया मिलने के लिए, मतलब उनके घर पे जो तखत रखा था जिसमें हम लोगों को बिठाया गया वो चार जगह से टूटा हुआ था, घर की हालत इतनी जर्जर थी। लेकिन आपको जान के हैरत हुई होगी कि मैं 20 दिन के बाद गया था, तब तक हरियाणा सरकार का एक होमगार्ड भी उनके घर नहीं आया था। मुआवजा तो दूर की बात, एक रुपए का कोई मुआवजा नहीं, एक रुपए की कोई मदद नहीं, सिर्फ और सिर्फ उल्टे आप गौ तस्करी का एक मुकदमा भी कायम कर देंगे। जुनैद नाम के एक बच्चे का मर्डर हुआ, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने 10 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान किया। मैं इस बार ईद पर उस परिवार से मिलने के लिए गया, साल भर बाद तो पता चला कि एक पैसा नहीं मिला आज तक। तो एक तरफ अखलाक जैसा ही मामला देश में दोहराया जा रहा है, लेकिन सरकारें लगातार उदासीन होती जा रही हैं।
खैर उन्होंने किसी मुआवजे का ऐलान तो किया, बाकी तो पुरस्कार भी देने की परंपरा चल पड़ी है, जिस तरह से जयंत सिन्हा ने माल्यार्पण करके पुरस्कार दिया तो वो और ही शर्मनाक है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मतलब वो तो और ही शर्मनाक है।
अब जब नजीब का मामला होता है, एक स्टूडेंट, जेएनयू का स्टूडेंट अपने हॉस्टल से गायब हो जाता है, तो उसकी माँ के जो दर्द हैं उन्हें गीतों में पिरो पिरो कर गाते हैं, और अखलाक की भी बेटी के जो दर्द हैं उनको गीतों में पिरो कर गाते हैं। तो क्या लगता है कि भावनात्मक रूप से प्रस्तुति के लिए ज़्यादा असरदार होगा अगर भावनात्मक रूप से प्रस्तुत करेंगे, या फिर इसे कहा जाए कि भावनाओं को भुनाने की कोशिश है?
देखिए, आप मानो तो मैं गंगा माँ हूँ, नहीं तो बहता पानी। आ, साफ सी बात यह है कि मैं मोहब्बत के शेर कहूँ, मैं मोहब्बत पे गीत लिखूँ, मुझे सूट भी करता है, मेरी पर्सनालिटी भी है, मेरी उम्र भी है। लोग मुझसे उम्मीद भी करते हैं कि मैं मोहब्बत के गीत सुनाऊं। मोहब्बत के गीत सुनाकर भी लोग मुशायरा पढ़ के पैसा कमा रहे हैं और आ, अपना कारोबार चला रहे हैं। मैं चाहता तो वो भी कर सकता था, मेरे पास ऊपर वाले ने एक हुनर दिया है शायरी का, तो मैं वो भी कर सकता था। लेकिन मुशायरे के प्लेटफॉर्म पे आने के बाद मुझे एक बात महसूस हुई है समर साहब के एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, हज़ारों हज़ार लोग, देश में कुछ मुशायरे ऐसे हैं जिनमें एक लाख से ज़्यादा की भीड़ आती है सुनने के लिए। मैं चाहूँ तो अब मेरे हिस्से में जो एक घंटे आधे घंटे आ रहे हैं उसमें आप जुल्फ आंचल और लब रुखसार की बात करूँ या मैं उसमें मुद्दे उठा दूँ। मैंने दूसरा रास्ता चुना, मैंने दूसरा रास्ता चुना क्योंकि मैं कहीं ना कहीं भावनात्मक तौर पर उन परिवारों के साथ, उन पीड़ित व्यक्तियों के साथ खुद को खड़ा महसूस करता हूँ। मैं सोचता हूँ कि नजीब की जगह अगर मैं होता तो, नजीब की रोती हुई माँ की जगह अगर मेरी माँ होती तो। अब इसे दोनों तरह से जिनको आंख मूंद के विरोध करना है वो कहेंगे कि मैं भावनाओं को भुना रहा हूँ, और लेकिन इसी देश में बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने नजीब को जाना इमरान प्रतापगढ़ी की नज़्म सुन करके। इस देश में बहुत सारे परिवार ऐसे हैं जहां माएँ घर में खाना बना रही हैं किचन में, तो नजीब की नज़्म सुनते हुए खाना बना रहे हैं। आप इसकी क्रेडिट भी तो मुझे दीजिए कि मैंने मुद्दों को घर घर तक पहुंचाया। कोई टीवी चैनल न उन मुद्दों को उतना दिखा रहा है प्रमुखता से, दिखा भी रहा है तो उसमें अपना एंगल जोड़ के दिखा रहा है। मैं कम से कम सही एंगल से एक माँ का दर्द पहुंचा रहा हूँ, भावनात्मक तौर पर लोग उस मुद्दे से जुड़ तो रहे हैं, इसकी क्रेडिट तो मुझे देनी चाहिए।
मतलब रसिकता भुनाई जा सकती है, अश्लीलता बनाकर भुनाया जा सकता है, तो लोगों का दर्द बनाकर, लोगों का दर्द गाकर उस चीज़ को अगर लोगों तक पहुंचाया गया तो उसमें कोई बुराई नहीं लग रही।
भाई देश में फिल्में बनती हैं, बहुत अश्लील फिल्में भी बनती हैं, और कुछ फिल्में ऐसी आती हैं जो सरोकारों से जुड़ी होती हैं तो आप उन्हें सदियों याद रखते हैं।
अच्छा, हाँ,
कहीं ना कहीं ठीक है, पैसे तो दोनों फिल्मों ने कमाए, कारोबार तो सबका चल रहा है। मुशायरे में बहुत सारे लोग हैं जो अपना काम कर रहे हैं, मैं उन्हीं पे मुद्दे उठा के अपना काम कर रहा हूँ। तो मानो तो मैं गंगा माँ हूँ, नहीं तो बहता पानी।
अच्छा, चर्चा का जो मुख्य विषय है शायरी और सियासत, तो शायरी के तो अभी एक भी लाइनें सुनने को नहीं मिली। कुछ तो इवन नजीब की माँ का जो दर्द उस पर पूरी दिल्ली ने सुना, दिल्ली के मुख्यमंत्री ने सुना, तमाम लोगों ने सुना, उन्हें ही गाई जा सकती।
नहीं, बिल्कुल आप सुनने के मूड में आए, मैं बिल्कुल सुना दूंगा, मैं तो आया ही हूँ सुनाने के लिए।
बिल्कुल सुनाए।
नजीब की नज़्म जो पूरे देश ने बहुत सुनी और आ, सोशल मीडिया पे मेरा ख्याल है यूट्यूब पे उसके कम से कम मेरे अपने चैनल पे चार मिलियन के आसपास व्यूज़ हैं, और भी जगहों तीन चार मिलियन देखा गया, तो खूब वायरल भी रही वो। मैं उसे सुना देता हूँ कि सुना था कि बेहद सुनहरी है दिल्ली, समंदर सी खामोश गहरी है दिल्ली, मगर एक माँ की।
सदा सुन न पाए तो लगता है गूँगी है बहरी है दिल्ली। वो आँखों में अश्कों का दरिया समेटे, वो उम्मीद का एक नजरिया समेटे। यहाँ कह रही है वहाँ कह रही है, तड़प कर के ये एक माँ कह रही है। नहीं पूछता है कोई हाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा। जी।
यूट्यूब पर और अन्य जगहों पर एक वीडियो देखने को मिलता है, इसकी प्रस्तुति एक बार नजीब की माँ के सामने हुई और वो भावुक होकर रो पड़ी। अब क्योंकि जिस कैंपस की बात है, जिस जगह की बात है, वहाँ होने वाली हर चीज़ को सियासी रंग दिया जाता है, तो क्या इन दर्दों को अभी तक एक शायर के तौर पर उठाने के बाद आपने देखा कि वहाँ पे कैसे बेबस है एक माँ, भले आप आवाज़ उठा रहे हैं लाखों लोग तक जा रही, वो बेबस है, तो बेबस को एक सहारा मिले और अटकलें लगाई जा रही हैं कि राजनीति में यानी सियासत में भी सक्रियता दिखा सकते हैं ताकि उनका प्रतिनिधित्व जैसे सड़कों पर है, गलियों में है, सोशल मीडिया पर है, वैसे सदन में भी जाए। क्या ऐसी कोई तैयारी है?
एक्चुअली ये सवाल मेरे लिए बड़ा मुश्किल सा है और आ, मैं ख़ुद बहुत उलझन में हूँ। अमूमन ऐसा चारों तरफ से सूत्रों के हवाले से मुझे भी सुनने को मिलता है, इमरान लोकसभा लड़ रहे हैं, यहाँ से लड़ रहे हैं, वहाँ से लड़ रहे हैं। पिछले दिनों जब दिल्ली में राज्यसभा चल रही थी, आम आदमी पार्टी राज्यसभा भेज रही थी, तमाम चैनलों से, तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इमरान राज्यसभा जा रहे, मुझे भी सुनने को मिलता है। दरअसल ये सच है कि पूरे देश में उस माँ का दर्द या इस तरह की तमाम माओं का दर्द गाने के बाद मैं ये महसूस करता हूँ कि आप सिर्फ माइक से अपनी आवाज़ उठा करके अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा नहीं समझ सकते, ये एक सच्चाई है। लेकिन समर साहब, एक सच्चाई ये भी है कि मेरी उम्र बहुत कम है और मैंने इतनी उम्र में बड़ी मेहनतों से, बिना किसी सपोर्ट के, बिना किसी कॉरपोरेट घराने के, बिना किसी मीडिया सपोर्ट के देश भर में एक ठीक ठाक सी पहचान बनाई है, लोगों का प्यार कमाया है। तो ये उसे जीने का दिन है, उस शोहरत को, उस मोहब्बत को, उस लोगों के प्यार को। तो मैं बड़ा उलझन में हूँ, फैसला नहीं कर पा रहा हूँ। फैसला करूँगा तो सबसे पहले Bolta Hindustan को बताऊँगा।
बिल्कुल, और वो फैसला इसलिए भी मायने रखता है कि जब कोई सियासत में आता है तो वो जिनकी रहनुमाई करेंगे वो समाज का एक बहुत बड़ा तबका होगा, जो भी आवाज़ है, युवाओं की आवाज़ होना, मुस्लिमों की आवाज़ होना, दलितों की आवाज़ होना, या फिर समेकित रूप से कहना कि सबकी आवाज़ हैं। उस प्रतिनिधित्व को उनके आर्थिक हालात जहाँ हैं, किस तरह से उन्हें बायकॉट किया जाता है, एक तरह से संस्थानों में एक तरह का दमन होता है। नजीब का मामला तो सीधा सीधा आ गया, लड़ाई झगड़े पर आ गया। जिस तरह से दमन होता है, क्या अब लगता है कि युवाओं की एक नई नस्ल तैयार करने की, एक पूरी की पूरी जनरेशन तैयार करने की ज़रूरत है जो समाज में सत्ता से सवाल कर सकें, अभिव्यक्ति का कोई भी माध्यम हो। इस पर इस पर एक चीज़ और जुड़ती है कि कुछ साल पहले पता चला कि छोटे छोटे बच्चों को भी इमरान प्रतापगढ़ी के ही सुर में, इमरान प्रतापगढ़ी की तरह ही गाते हुए, इवन उनको लोग इमरान प्रतापगढ़ी कहकर ही सेलिब्रेट करते हैं जब वो मंच पर होते हैं। तो क्या उन्हें आप खुद गाइडेंस दे रहे हैं या वो खुद से तैयार हो रहे हैं?
देखिए, ये किसी भी शायर के लिए उसकी ज़िंदगी में इससे बड़ा इनाम कुछ नहीं हो सकता कि एक पूरी नस्ल उसे कॉपी करे, उसके जैसा बनना चाहे, उसके लहजे में बात करे। अब मुझ पे हमेशा उर्दू अदब या हिंदी साहित्य ये कहता रहा कि इमरान अदबी बातें नहीं करते। मैंने खुद को भी कभी अदबी कसौटी पे, अदब की कसौटी पे कसवाने की कोई कोशिश भी नहीं करी, ना खुद को कबूल करवाने की कोई कोशिश करी। यश भारती मिली तो ये सवाल खड़ा हुआ कि ये तो अदब का पुरस्कार है, जबकि लोगों को ये पता ही नहीं कि यश भारती जो है उसका सिर्फ एक मानक है कि आपने अपने हुनर से, अपने यश से, अपनी शोहरत से प्रदेश का नाम, उत्तर प्रदेश का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया हो। मेरे साथ अनवर जलालपुरी साहब को, अशोक चक्रधर साहब को यश भारती मिली तो निरहुआ को भी मिली। अलग अलग विधाओं में लोगों को अलग अलग कलाओं के लिए मिलती है वो। तो वो कोई अदब का अवार्ड नहीं था, वो मेरी शोहरत का अवार्ड था। तो मैंने मनवाया भी नहीं कभी खुद को, लेकिन हाँ ये सच है कि मुझे लगातार अदबी कसौटी पे कस के नकारने वाले लोग आज परेशान हैं कि एक पूरी नई नस्ल खड़ी हो गई जो इमरान के लहजे में बात करती। मैं किसी भी मुशायरे में नहीं हूं तब भी एक छोटा सा आठ साल दस साल का बच्चा खड़ा होता है, इमरान के लहजे में बात कर रहा है, मुशायरे में खड़ा होकर शेर सुना रहा है, उसे कौन लिख के दे रहा है ये विषय नहीं है। देखिए वो शायर नहीं है, वो जितने भी बच्चे हैं वो शायर नहीं कर भी नहीं सकते, ये एक स्वाभाविक सी बात है, हमें समझना भी पड़ेगा। उन्हें दूसरा कोई कलाम लिख के दे रहा है और वो पढ़ रहे हैं। हालांकि ये परंपरा गलत है, मैं इसके खिलाफ हूँ। मुशायरे का मतलब है जो अपने शेर कहे, अपनी नज़में कहे, वो टूटी फूटी हों, गलत हों, सही हों, अदबी कसौटी पे कसी जा पा रही हों या ना हो, लेकिन उनकी अपनी हो, मौलिक हों। ज़्यादातर बच्चे ऐसे हैं जो मौलिक नहीं है, ये हम सब जानते हैं। लेकिन एक ट्रेंड शुरू हुआ, इसमें थोड़ा सा फ़र्क करना पड़ेगा। जो मुशायरे हैं जिनका पुराना एक ट्रेडिशन चला आ रहा है, मुशायरों को उसी रवायत पे चलने दिया जाए। इन बच्चों के लिए अलग प्लेटफॉर्म खड़े हों, जैसे टीवी चैनलों पे तमाम बच्चों के लिए अलग प्रोग्राम आते हैं, लिटिल चैम्प्स आता है, उनके डांस के अलग प्रोग्राम आते हैं, तो उसे कैटेगराइज किए जाने की ज़रूरत है। मैं कोई गाइड गाइडेंस नहीं देता हूँ, ठीक है, बच्चों के गार्जियंस के फ़ोन आते हैं, उससे मदद मांगते हैं, तो मैं इतना कहता हूँ कि नहीं अभी बच्चों को पढ़ाओ, थोड़ा पढ़ लिख लेंगे। अगर मैं आज राजनीतिक और सामाजिक सरोकारों पर नज़में कह पा रहा हूँ तो वो इसलिए क्योंकि मेरे पास इलाहाबाद विश्वविद्यालय का एक ठीक ठाक जो एक, जिसे आप कह सकते हैं ना कि उस वहाँ से जो संस्कार मिले हैं वो हैं मेरे पास, मेरी पढ़ाई है मेरे पास, इसलिए मैं शायद बात कर पा रहा हूँ। तो
तो वो बच्चे भी अगर अपनी स्कूल की पढ़ाई और कॉलेज की पढ़ाई कर लें तब तब शायद आप उन्हें गाइड भी करें।
हाँ, उसे उसे पूरा करें तब शायद बेहतर कह, बेहतर कह पाएंगे। जो मुझसे मदद बन पड़ेगी मैं करूंगा भी। जब वो मौलिक हो जाएंगे, खुद रचनाएं कर लिखने लगेंगे, तो मैं ज़रूर उनकी मदद करूंगा। मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि मैं नई पीढ़ी को स्थापित कर सकूं।
एक बहुत संवेदनशील सवाल है, जिसे इतना संवेदनहीन तरीके से प्रस्तुत किया जाता है, रोज़ रात को जब टीवी चैनल प्राइम टाइम जिसे कहा जाता है, जब वहाँ होता है, मदरसों के नाम पे एक बहुत बड़ा डर दिखाया जा रहा है।
बिल्कुल।
और इमरान प्रतापगढ़ी की शुरुआती गीतों में सबसे ज़्यादा पॉपुलर मदरसे पर ही गीत रहा है। उनको किस तरह से जवाब देना चाहेंगे? मीडिया जमकर दिखाता है, इस पर सैकड़ों एपिसोड मिल जाएंगे पिछले तीन चार साल में कि मदरसों में किस तरह पढ़ाया जा रहा है, मदरसों में सीसीटीवी लगाया जाना चाहिए, मदरसों में आतंकी बनाए जाते हैं। अगर ये सीधे सीधे आरोप हैं जो डर दिखाया जा रहा है, तो आपकी जो शायरी है, आपकी जो नज़में हैं, वो बिल्कुल अलग बातें कहती हैं, तो कैसे जवाब देना चाहेंगे उन्हें? उन्हीं लाइनों में अगर देना चाहें तो बेहतर।
देखिए, मैं दरअसल वही बातें कहता हूँ जो सच्चाई है। मैं तो लोगों से माइक से खड़ा होकर कहता हूँ कि भैया मदरसों के दरवाजे खुले हैं, आप एक बार जाएं, जो रहस्य आपके दिलो दिमाग में बना, जो तिलिस्म बना हुआ है वो टूटेगा। क्योंकि मैं लगातार, मैंने सिर्फ माइक पे मदरसे की नज्म नहीं पढ़ी, मैं उसके बाद से देश भर के ज़्यादातर मदरसों में गया, मैंने बच्चों से मुलाकातें करी। ये सच है कि उन बच्चों को उतना एक्सपोजर नहीं है, उनकी चीज़ें आपके सामने नहीं आ पाती, क्योंकि मीडिया संस्थान सिर्फ सिर्फ नकारात्मकता दिखाना चाहते हैं। इस बीच हमने एक बहुत अच्छी कोशिश शुरू करी है। मैं मैं मदरसे के बच्चों का अपने तौर पर अपने प्लेटफॉर्म से राष्ट्रीय स्तर पर उनकी भाषण प्रतियोगिता करा रहा हूँ, और मैंने उसका विषय भी बड़ा खूबसूरत रखा है कि मेरे सपनों का भारत। मैं चाहता हूँ कि मदरसे का बच्चा दाढ़ी टोपी में खड़ा होकर के मेरे सपनों के भारत पे बात करे। मैं चाहता हूँ कि शिक्षा, सियासत और मुसलमान पे बात करे। वो तिलिस्म टूटे, उसके लिए सिर्फ माइक से कोशिश करने पे काम नहीं चल पाएगा, क्योंकि साजिशें बहुत बड़ी हैं। तो मैं ज़मीन पे भी कोशिश कर रहा हूं और मैं बाकियों से भी आह्वान करूंगा कि मदरसों को फ्रेम किया जा रहा है, उससे इतने आप पिछले 20 साल का इतिहास उठा के देख लीजिए, मैं 20 साल चैलेंज करके कहता हूं कि आज तक जितने आरोप मदरसों पे लगाए गए उसकी पुष्टि कहां हो पाई? आप किसे आरोपी बना करके दोष सिद्ध कर पाए? मेरा ख्याल है कि शायद ही एक आध उदाहरण हो, और एक दो उदाहरण अगर कहीं आपकी नज़र में आता भी है तो समाज में तो हर जगह गिरावट आई है, समाज में हर जगह हर तबके से आपको कुछ ना कुछ आरोप आरोपी और कुछ गलत काम करते हुए लोग मिल जाएंगे, तो आप उसे किसी मजहब में थोड़ी फ्रेम कर सकते हैं कि फला धर्म गलत करता है। मैं तो बिल्कुल इस बात से इनकार करता हूं और लोगों से अपील करता हूं कि मदरसों में जाइए, उनके एनुअल फंक्शन में जाइए, बच्चों से मुलाकात करिए, फिर आपको समझ में आएगा कि वो बड़े मासूम मासूम बच्चे हैं, उनको एक्सपोजर की ज़रूरत है, उनको उनके पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए और बेहतरीन प्रोग्राम चलाए जाने की ज़रूरत है।
बिल्कुल। अच्छा, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, क्या इसकी कुछ लाइनें?
जी हाँ बिल्कुल, मेरी मेरी पहचान की नज्म है, उसने मुझे इमरान बनाया। मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्ज़ाम मदरसों से, कोई इल्ज़ाम मदरसों से।
मैं कुछ जंग आज़ादी में भाग लेने वाले मौलानाओं के नाम पिरोए हैं मैंने कि चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, जंगे आज़ादी में सबने अपनी जान लड़ा दी, अपनी जान लड़ा दी, मिला हमें आज़ादी का इनाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्ज़ाम मदरसों से।
ये शायद उस चीज़ को तोड़ पाए, क्योंकि मीडिया का बहुत बड़ा दायरा है, करोड़ों का है। लेकिन अब सवाल थोड़ा सियासत की ओर इसलिए भी ज़रूरी हो गया है क्योंकि जो शुरुआत की हम बात कर रहे हैं, जिन अटकलों की बात कर रहे हैं, जब सियासत की बात आएगी तो उसमें जिसके पास लोगों की भीड़ को इकट्ठा करने की, लोगों को अपनी बात सुनवा लेने की ताकत है, वो प्लस पॉइंट है। लेकिन किसी को लाखों लोगों को अपना ही फैन बना लेने की अगर ताकत है तो वो बड़े नेताओं के लिए अलार्मिंग चेतावनी है। क्या इन दोनों के बीच इमरान प्रतापगढ़ी खुद को नहीं पाते कि तेजी से जो लोकप्रिय होने की एक शख्सियत हैं, वो चीज़ राजनीति में आगे बढ़ने से बड़े नेताओं की नज़र में खटकेगी, इसलिए भी शायद मौका देने में कोताही की जाए।
नहीं, एक्चुअली देखिए, मौका देने या मौका लेने, ये जो सब तो बात की चीज़ है। मैं मुशायरे में आया था तो मेरे पूरे ख़ानदान में सात पीढ़ियों तक किसी को शायरी से कोई लगाव नहीं था। आज भी मैं यहाँ बैठा हूँ तो शायद ही किसी मेरे चाहने सुनने वाले को मेरे वालिद का नाम पता हो, नहीं पता है। मैं आया तो लोग मुझसे कहते थे अब प्रतापगढ़ में भी शायर पैदा होने लगे। लिटरली मैंने बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति का ये जुमला सुना था। उर्दू मुशायरों में जो बड़े मठाधीश थे वो कहते थे कि मतलब जब तक आप वहाँ दो ही मामला था, या तो आप किसी का गिलास उठा करके या किसी का जूता उठा करके आप मुशायरे में जगह बना सकते थे, आप कितने भी अच्छे शायर हों। मैं अच्छा शायर नहीं हूँ, ये मैं खुद तस्लीम करता हूँ। मैं अवाम की बात कहता हूँ, ये सच्चाई। हबीब जालिब ने कभी कहा था कि दो ही दयार हैं, एक दरबार है और एक अवाम है। मैं अवाम के दरबार का शायर हूँ, मैंने खुद को अवाम का शायर बनाया। मैंने बात कही, मैंने अपनी ऑडियंस पैदा करी। वो वक्त था जब सोशल मीडिया मजबूत हो रहा था, मल्टीमीडिया मोबाइल सस्ते हो रहे थे, लोगों के हाथ तक आ रहे थे। मुझे आप किसी राष्ट्रीय चैनल के किसी भी पर्दे पर नहीं देखते होंगे, लेकिन मैं लोगों के दिलों में हूँ, घर घर तक हूँ, मेरी नज़में हैं। तो मैंने जगह बनाई। जिस दिन मुझे सियासत में जाके जगह बनानी होगी वो भी बना लूँगा, अभी हालांकि कोई इरादा नहीं है।
अभी इरादा नहीं है। चलिए, इस बात को कब तक का इरादा नहीं है वो तो देखा जाएगा, और कब इरादा हो जाता है वो भी आपने एक तरह का वादा किया है कि खुलकर उस पर बोला जाएगा जब इरादा होगा।
इनसे अलग ये सवाल कि चार साल पहले, सवा चार साल पहले देश की सत्ता बदलती है और बहुत लोकप्रिय हुए नेता narendra modi देश की गद्दी पर बैठते हैं, और डेढ़ साल पहले उत्तर प्रदेश जो सबसे बड़ा प्रदेश है उसकी सत्ता बदलती है और इनके साथ ही पूरे भारत का माहौल भी बदलता है। तो पिछले चार साल में भारत को कैसे देखें और पिछले डेढ़ साल में उत्तर प्रदेश को कैसे?
मैं पिछले चार साल में भारत को लोकतांत्रिक देश से भीड़ तांत्रिक देश में बदलते हुए देख रहा हूं और शिद्दत से देख रहा हूं, उस पीड़ा को हर रोज जी रहा हूं। अब मैं पाकिस्तान जाकर के नवाज शरीफ की मां के पैर छूते हुए अपने देश के प्रधानमंत्री को देख करके और उसी दौरान घटी हुई घटना, यानी कि अखलाक जो दादरी की, की जो घटना थी वो महज चालीस किलोमीटर दूर, पैंतालीस किलोमीटर दूर दिल्ली से, लेकिन उस माँ के लिए एक ट्वीट तक करने की ना कभी उन्होंने सोची, ना कभी ट्वीट किया उन्होंने। वो पूरी दुनिया के नेताओं को जन्मदिन की बधाई देते हैं, लेकिन उनके पास पहलू खां की माँ के बारे में पूछने का समय नहीं है, उनके पास नजीब की माँ के लिए समय नहीं है, उनके पास रोहित वेमुला की माँ के लिए समय नहीं। मुझे हैरत तो यह है कि उनके पास उनके अपने संसदीय क्षेत्र में पुल हादसे में मरे हुए परिवारों से ना तो मिलने का समय है, उनके पास मुजफ्फरपुर के सुधार गृह में बच्चियों के साथ मतलब निठारी जैसा कांड, मैं तो ये कहूँगा कि निठारी से भी बड़ी घटना है वो जो दोहराई गई है, उसके लिए भी समय नहीं। मैं देख रहा हूं कि किस तरह से मुद्दों को जुमलों में बदल करके एक प्रधानमंत्री जो है, मतलब प्रधानमंत्री से कहीं ज़्यादा वो सिर्फ एक इंटरटेनर होके रह गए। संसद में उनकी जो बॉडी लैंग्वेज होती है, जो भाषा होती है, मुझे कभी-कभी मतलब लगता है कि नहीं कपिल शर्मा को नहीं देखना है, अब मोदी जी को देख लेंगे तो ठीक-ठाक इंटरटेनमेंट हो जाएगा। तो मैं वो बदलाव देख रहा हूँ। अब आते हैं हम उत्तर प्रदेश में, डेढ़ साल में उत्तर प्रदेश की ये स्थिति है। आप भी इलाहाबाद से हैं, मैं भी इलाहाबाद से हूँ। अब इस सिर्फ एक उदाहरण को समझें कि जिस दिन उत्तर प्रदेश का पुलिस महानिदेशक डीजीपी और जिस दिन प्रमुख सचिव दोनों शहर में हों, दिन दहाड़े दस साढ़े दस बजे वो जहां से उनकी फ्लीट गुजर रही हो वहां से पचास मीटर की दूरी पर एक वकील को दिन दहाड़े कत्ल कर दिया जाए। बस सिर्फ एक घटना ये बताने के लिए मेरा ख्याल है पर्याप्त है कि उत्तर प्रदेश इस वक्त किस दौर से गुजर रहा है।
लेकिन प्रचारित कुछ और किया जा रहा है कि अपराधी प्रदेश छोड़कर भाग जा रहे हैं और इनकाउंटर करने वाली योगी की पुलिस लोगों का सफाया कर दे रही है। दूसरी तरफ सामाजिक कार्यकर्ता आरोप लगा रहे हैं कि लगभग छियालीस सैंतालीस मौतें जो इनकाउंटर में हुई, सब एक जैसी एक जैसी पटकथा है, एक जैसी कहानी। दोनों के बीच में सच्चाई है या एक तरफ?
नहीं, पूरी तरह से जो सामाजिक कार्यकर्ता कह रहे हैं वही सच है। इनकाउंटर के नाम पर मतलब छोटे-छोटे जो बहुत छुटभैये टाइप के अपराधी हैं, आप उनको मार करके कागजी कार्रवाइयाँ पूरी कर रहे हैं। जो बड़े अपराधी हैं वो तो आपकी पार्टी में भर करके बैठे हुए हैं, रोज कत्ल पे कत्ल हो रहा है। अभी चार दिन पाँच दिन पहले प्रतापगढ़ की घटना मेरे जिले की है कि एक दो व्यापारी बेचारे सीमेंट के व्यापारी श्याम सुंदर और श्याम मूरत, दोनों को रंगदारी की धमकी मिलती है, वो एफआईआर करते हैं, पुलिस कुछ नहीं करती तो वो पुलिस कप्तान के पास जाते हैं। पुलिस कप्तान के पास बैठे रहते हैं कि वो रंगदारी मांगने वाले का फोन आ जाता है और वो अपना फोन पुलिस कप्तान को पकड़ा देते हैं और वो रंगदारी मांगने वाला पुलिस कप्तान को उसी अंदाज में हड़काता है और दूसरे या तीसरे दिन उस पुलिस कप्तान का ट्रांसफर हो जाता है और ये रंगदारी, जाहिर सी बात है उसे लगता है कि हमने पुलिस में कंप्लेन कर दी है और चार दिन पहले उनका मर्डर हो गया। दोनों भाइयों को सरेआम दिन दहाड़े गोली मार दी गई। आप अंदाजा लगाइए कि वो अपराधी प्रदेश छोड़ के जो भागे हैं वो आकर के फिर कत्ल कैसे कर ले रहे हैं। आप राजभवन के सामने गोली मार दी जाए, कैश लूट लिया जाए, मतलब अब तो तरस भी नहीं आ रहा, अब तो हंसी आ रही है। उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पे दरअसल हंसने का समय है, हंसिए और उस हंसी में कभी-कभी आपके आंसू भी निकल आएंगे। हालात ऐसे हैं।
हालात ऐसे हैं तो अभी तो मोदी सरकार पर और पीएम मोदी पर कई बार निशाना साधते हुए कई ऐसी नज़मों की रचना हुई है जिनसे उनको योगी पे ऐसे कभी घेरने की इच्छा नहीं हुई या
नहीं, बिल्कुल, मैंने नज-, मैंने गज़ल पढ़ी है पूरी।
अगर याद हो कुछ।
हाँ, मैं, मैं सुना दे रहा हूँ।
हम्म।
कल जो हालत थी मेरे सूबे की, पूरे चुनाव में जो माहौल बनाया गया, कानून व्यवस्था सबसे बड़ा मुद्दा था। अब मैं उसे लफ्जों में पिरोता हूँ। कल जो हालत थी मेरे सूबे की, उससे बदतर तो आज है बाबू। कल जो हालत थी मेरे सूबे की, उससे बदतर तो आज है बाबू। क्या यही राम राज है बाबू, क्या यही राम राज है बाबू। पूरी गजल है, उसे सुनाएंगे किसी मौके पे।
हम्म, हाँ, उनकी अ, कुछ पंक्तियाँ इस बात को, इस बात की ओर इशारा कर रही हैं कि हालात बद से बदतर हो गए, जिसे गुंडा राज कहा जा रहा था उससे बदतर राज आ गया। हालांकि अभी उसे राम राज कहा जाता है, ये मीडिया की अपनी शब्दावलियाँ हैं।
बिल्कुल।
लेकिन अब क्योंकि मीडिया का सवाल उठा है तो एक तो मदरसे की बात हो गई, दूसरा अभी पिछले चार सालों में देश के सामने मुस्लिम का एक अलग रूप पैदा किया गया है। मीडिया से बड़ा रोल शायद ही भारतीय जनता पार्टी आरएसएस का हो। मीडिया इतनी ज़्यादा उत्सुक क्यों है मुसलमानों को एक रंग रंगने में, खासकर जो अपने आप को मुख्य धारा की मीडिया कहकर क्लेम करता है?
एक्चुअली दरअसल उसमें जो लोग बैठे हैं उनकी सोच बहुत सामंती है और उनके लिए सबसे सॉफ्ट टारगेट मुसलमान है। चूँकि मुसलमानों को फ्रेम करने पे जो उनके जो राजनीतिक आका हैं उनको खुशी भी होती है, उनके राजनीतिक हित भी सधते हैं। प्लस अपनी एक कुंठा है जो पन, मतलब पली अंदर बढ़ी है, जहां मुसलमान उनका उनको दुश्मन नहीं नजर आता, फ्रेम नहीं हो पाता, वहां दलित को फ्रेम करते हैं। अलग अलग प्रदेशों में उनके टारगेट अलग अलग हैं। मुसलमान सबसे सॉफ्ट है क्योंकि उसकी नुमाइंदगी करने वाले लोग उसकी उस मुद्दे पर मीडिया को घेरना हो या फिर सरकारों को घेरना हो, लोग ही नहीं है। मैं अपनी तमाम सियासी रहनुमाई से और मजहबी रहनुमाओं से दोनों से निराश हूँ। और जब तक आ, सियासी और मजहबी दोनों रहनुमा एक प्लेटफॉर्म पर बैठ करके इसका हल नहीं सोचेंगे, तब तक ऐसे ही मुसलमान फ्रेम भी किया जाता रहेगा और चंद लोग सोशल मीडिया पे चीख चिल्ला करके चुप भी होते रहेंगे।
तो लेकिन सोशल मीडिया कोई अल्टरनेट तो बना है। पिछले चार छः सालों में जिस तरह से मीडिया एक्सट्रीम हुआ है, उसका अल्टरनेट सोशल मीडिया कितना सफल मानते हैं? सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म, फेसबुक प्रोफाइल, ट्विटर, क्या सोशल मीडिया ना होता तो कितने हालात बुरे होते?
तरन्नुम कानपुरी का एक शेर है कि जब जुल्म गुजरता है हद से, कुदरत को जलाल आ जाता है, फिरौन उठाता सर अपना, मूसा कोई पैदा होता है। मैं तो सीधे सीधे सोशल मीडिया को एक वरदान समझता हूँ इस देश के आम नागरिकों के लिए। वरना मतलब आप प्रमुख चैनलों की जो प्राइम टाइम की रिपोर्टिंग है उसे उठा के देख लीजिए। आपको मैंने पत्रकारिता की पढ़ाई करी है, मैंने एक साल डिप्लोमा किया हुआ है पत्रकारिता, तो मुझे पीत पत्रकारिता और श्वेत पत्रकारिता के बारे में पता है। इसलिए मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि इस समय देश के चंद पत्रकारों को छोड़ दिया जाए तो पत्रकारिता हो ही नहीं रही। पिछले दिनों राजीव त्यागी ने जो ऑन एयर एक बात कही है, दो शब्द कहे हैं, वो दोनों शब्द अक्षरशः सत्य साबित होते हैं। भाषाई मर्यादा का ख्याल रखते हुए भी मैं ये बात कर रहा हूं कि वो शब्द सही है। चूंकि मीडिया हाउसेज ने अपने अपने पक्ष तय कर लिए, किसी को राज्यसभा की डेहरी पे पहुंचना है तो उन्होंने अपनी पगड़ियां हुक्मरानों के चरणों में रख दी हैं, जितने ग्रुप हैं सबकी हालत है, किसी के खिलाफ केसेज हैं तो उनको अपने केसेज बंद करवाने हैं। तो मीडिया से उम्मीद तो बेमानी है। पहले दौर में होता था कि साहित्यकार और कलमकार अपनी आवाज़ बुलंद किया करते थे, लेकिन एक सिलसिला शुरू हुआ, कलबुर्गी से शुरू हुआ, पंसारे से होता हुआ, गौरी लंकेश से होता हुआ, तमाम उदाहरण आपके सामने हैं। तो कलमकार भी डरा, साहित्यकार भी डरा, हालांकि उसने पुरस्कार वापसी करी, उसने तमाम इस तरह के आंदोलन चलाए, कलमकार चुप नहीं है कहीं ना कहीं से। लेकिन ये जो मल्टीमीडिया मोबाइल आया, इसने दुनिया को छोटा किया और जानकारियां आपके सामने तक पहुंचाना शुरू किया। उसका फायदा इवन पार्टियों ने भी खूब उठाया कि आपके सामने जानकारियों से ज्यादा कचरा परोसवाया। IT cell बन गए जो आपको अपने ढंग से मैनिपुलेट करते हैं। लेकिन फिर भी जैसे होता ना कि बहुत तेज़ धूप है, लेकिन एक गिरता हुआ दरख्त, सूखता हुआ दरख्त है और उससे छन छन के धूप आ रही है, तो आप सोशल मीडिया को वही दरख्त समझ सकते हैं जिनमें कम पत्तियां हैं, लेकिन कम से कम वो तेज़ धूप को डायरेक्ट आप तक लगने से बचा रहा है, थोड़ा बहुत वो कवर करने की कोशिश कर रहा है। सोशल मीडिया को और मजबूत होने की ज़रूरत है, Bolta Hindustan जैसे और प्लेटफॉर्म खड़े होने की ज़रूरत है, तो शायद थोड़ा और बेहतर तरीके से कवर हो सके।
एक बड़ी वजह यह भी होती है कि जब सोशल मीडिया इस तरह से काम करता है, सोशल मीडिया के पास एक दबाव भी होता है कि लोग सीधा इंटरेक्ट करते हैं, इसलिए भी उन पर दबाव होता है कि लोगों की बात अगर हम नहीं करेंगे तो यही लोग हमें गालियां सुनाएंगे। दूसरी तरफ है एक तरफा संवाद होता है, इसलिए वो डर नहीं रहता। ओवरऑल कंक्लूड करते हुए शायरी और सियासत पर इमरान प्रतापगढ़ी का ओवरव्यू क्या है और आज के दौर में खास?
मैं एक बात कहता हूँ कि आज के दौर में अगर कोई व्यक्ति ये समझता है कि वो सियासत से अछूता है, तो वो शायद अपने आप को धोखा दे रहा है। आप इस देश में अब जी ही नहीं सकते अगर सियासत से अछूते रहे तो। अब दूसरी बात आई कि एक शायर सियासत से उसका क्या लेना देना, उसका क्या सरोकार। आप मुशायरों की राजनीति उठा के देखेंगे, कभी सम्मेलनों की राजनीति उठा के देखेंगे तो शायद देश की संसद और देश की विधानसभाओं से भी ज़्यादा गहरी राजनीति वहाँ। तो राजनीति तो हमारी ज़िंदगी में हर रोज़ है। अब मेन स्ट्रीम जो मुख्य धारा की राजनीति है उससे मेरे जैसा शायर तो बिल्कुल अछूता नहीं रह सकता, क्योंकि मैं एक बात समझता हूं कि मेरे जो लाखों चाहने वाले हैं उनके प्रति मेरी कुछ जवाबदेही है। अगर वो मेरी नज़मों पे मेरे साथ सफ़र कर रहे हैं, मेरे साथ रो रहे हैं, मेरे साथ उनकी पलकें गीली हो रही हैं। मैंने मुशायरों में ऐसा देखा है कि मैं नजीब की नज़म पढ़ रहा हूँ और मेरे सामने बैठे हुए हज़ारों हज़ार लोग ज़ारों कतार रो रहे हैं, उनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। तो मैं, मेरी एक जिम्मेदारी है उनके प्रति। तो जब चुनाव जैसा कुछ आता है और सही और गलत को चुनने का वक्त आता है, जो तटस्थ है समय लिखेगा उनका भी इतिहास, पक्ष या विपक्ष आपको तय करना पड़ेगा, आप न्यूट्रल नहीं रह सकते इस देश में, तय करना पड़ेगा आपको।
पक्ष विपक्ष तय करने पड़ेगा। आ, हम इस बातचीत को ख़त्म करते हैं, लेकिन आज की सियासत पर या आज के हालात पर कुछ लाइनें आप सुनाएं।
मैं एक नज्म सुना दे रहा हूं जो आजकल खूब सुना रहा हूं कि सच बात की पैरोकारी है, सौ झूठ पे एक सच भारी है। मेरे पसंदीदा शायर हबीब जालिब साहब, उनकी ज़मीन में बात कर रहा हूं, उनके लहजे में। सच बात की पैरोकारी है, सौ झूठ पे एक सच भारी है, हर दौर में सच के साथ रहे शायर की जिम्मेदारी है, शायर की जिम्मेदारी है। मैं आग से लड़ने निकला हूँ, अंगारों से क्या डरना, क्या डरना। मैं शायर हूँ, एक शायर को सरकारों से क्या डरना, क्या डरना। आखिरी पंक्तियां इसके। तू जुल्म कहाँ तक ढाएगा, मैं तमाम सत्ताधीशों की आंख से आंख मिला के ये बात कह रहा हूं। तू जुल्म कहाँ तक ढाएगा, देखें किस हद तक जाएगा। हाँ जुल्म फना होगा एक दिन और सच का अलम लहराएगा, और सच का अलम लहराएगा। मैं सूरज हूं और सूरज को अंधियारों से क्या डरना, क्या डरना, क्या डरना।
एक शायर का सियासत से बहुत ज़्यादा भले ही नाता न रहा हो, लेकिन सियासत से दूर जा कैसे सकता है? अगर जिस समाज को वो बातें अपनी सुना रहा है, जिनको रिलेट कर रहा है, जिनकी भावनाओं से जुड़ रहा है, जब उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी सियासत से जुड़ी हुई है, तो उसके प्रति अगर जवाबदेही का मानते हुए कोई शायर सियासत की बातों को करता है तो फिर वो उस अभिव्यक्ति की सीधे दावेदारी कर रहा है। इसी बात की प्रस्तुति शायरी और सियासत में आज इमरान प्रतापगढ़ी से हुई और इन तमाम बातों के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Bolta Hindustan पर हम तमाम ऐसी बातें, खासकर आप जैसे शायरों को जिनको शिकायत है, आप जैसे लोगों को, सामाजिक सरोकार को जिनको शिकायत है कि मुख्य धारा की मीडिया नहीं ध्यान देती, तो फिर उस मुख्य धारा जो सेल्फ क्लेम्ड है उसी को तोड़ने के लिए तो सोशल मीडिया का अल्टरनेट है जो लोगों को लोगों से जोड़ सके। तब तक के लिए धन्यवाद।